Hello friends, Madhumitar little kitchen में welcome. मैं हूँ मधुमिता। आज मैं और एक न्यू रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। आज मैं शेयर करूँगी गेहूं के आटा से बना हुआ बहुत बढ़िया सा क्रिस्पी बिस्किट का रेसिपी। ये वाला जो बिस्किट बनेगा आटा से भी बनेगा और थोड़ा सा इसके साथ मिलाएंगे पालक धनिया। बहुत ही टेस्टी और फ्लेवरफुल, देखने में भी बहुत ही सुंदर ये क्रिस्पी बिस्किट आसानी से बना सकते हैं। क्रिस्पी भी होगा, टेस्टी भी होगा, ज़्यादा ऑयली भी नहीं होगा। स्टोर करके एक से डेढ़ महीने तक रख सकते हैं, इतना ही परफेक्ट बिस्किट बनेगा। बिस्किट तभी परफेक्ट बनेगा जब इसका मेजरमेंट परफेक्ट होगा। चलिए फिर ये परफेक्ट मेजरमेंट के साथ रेसिपी शुरू करते हैं। तो सबसे पहले देखिए, मैंने यहाँ पे 250 ग्राम्स इसी तरीक़ा से छोटा पत्ते वाला पालक यूज़ कर रही हूँ। आप चाहे तो बड़ा पत्ते वाला भी यूज़ कर सकते हैं। पालक को मैंने पहले अच्छी तरह से साफ करके धो लिया। डंडी भी थोड़ा बहुत रखा है, लेकिन पालक का अगर पत्ता लेंगे तो और भी परफेक्ट इसका पेस्ट बनेगा। कढ़ाई में मैंने पानी उबालने के लिए रख दिया था। पानी में जब अच्छी तरह से बॉयल आ जाएगा तब तो मैंने डाल देती हूँ इस पालक को। लेकिन इसको ओवर कुक नहीं करना है, ज़्यादा देर तक पकाना नहीं है। जस्ट एक मिनट तक तो अच्छी तरह से गर्म पानी में इसको डाल दिया। इसमें क्या होगा, पालक का जो कलर है वो भी परफेक्ट रहेगा और इसका जो एक कच्चा टेस्ट आता है वो भी नहीं आएगा। तो इस तरीक़ा से एक मिनट तक ही पालक को पकाना है। तो देखिए ओवर कुक नहीं हो, पालक का जो पत्ते का कलर है वो भी बढ़िया सा है। अब मैंने इसको निकाल लेती हूँ और मिक्सर पॉट में डाल देती हूँ। लेकिन पॉट में जब डालेंगे पानी ज़्यादा, मतलब पानी ज़्यादा यूज नहीं करना है, पानी से निकाल के लेना है। तो देखिए मैंने इस तरीके से डाल रही हूँ। पालक के साथ ही मैंने डाल देती हूँ थोड़ा सा हरा धनिया। इसमें भी बहुत बढ़िया सा फ्लेवर भी आएगा और परफेक्ट टेस्ट भी आएगा। दो ग्रीन चिली डाल देते हो, आप चाहे तो थोड़ा सा अदरक भी डाल सकते हैं। आप इसको फाइन पेस्ट बना लेते हैं। तो देखिए इस तरीक़ा से फाइन पेस्ट बना लिया बिना पानी वगैरह यूज़ करके। आप चलिए आटा लगाते हैं। आटा लगाने के लिए मैंने एक बर्तन में डाल देती हूँ एक कप गेहूं के आटा। एक ही साथ में डाल देती हूँ एक कप से थोड़ा सा कम सूजी। आप चाहे तो एक कप आटा एक कप सूजी भी यूज कर सकते हैं, लेकिन मैंने थोड़ा सा कम सूजी डाल दे, लेकिन सूजी ज़रूर डालना। एक ही साथ में मैंने थोड़ा कुछ मसाला वगैरह डालती हूँ। जैसे सबसे पहले मैं डाल देती हूँ थोड़ा सा नमक, ज़्यादा नमक नहीं डालना है। एक ही साथ में मैंने डाल देती हूँ थोड़ा सा अजवाइन। एक ही साथ में मैंने डाल देती हूँ थोड़ी सी सफ़ेद तिल और डालूंगी थोड़ी सी सौंफ, ज़्यादा नहीं, आधा चम्मच जैसा सौंफ। आप ब्लैक पेपर वगैरह भी डाल सकते हैं, लेकिन आप डालूंगी मैंने एक से डेढ़ चम्मच जैसा ऑयल। ज़्यादा ऑयल बिल्कुल ही ज़रूरत नहीं होगा, क्योंकि अगर ऑयल ज़्यादा डालेंगे तो जब इसको फ्राई करेंगे तब ज़्यादा ऑयली हो जाता है। सूजी डाला हुआ है तो इसीलिए ऐसा ही बहुत ही क्रिस्पी बनेगा, तो ज़्यादा ऑयल बिल्कुल ही नहीं डालना है। अच्छी तरह से अभी ऑयल को मिक्स कर लेते हैं। अगर बढ़िया सा आटा नीड करेंगे तो क्रिस्पी भी बनेगा और परफेक्ट भी बनेगा। इस तरीके से ज़रूर बना के देखिए, ये ज़्यादा ऑयली बिल्कुल ही नहीं होगा। अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद अब मैंने डालूंगी ये पालक धनिया का पेस्ट।
पानी यूज़ नहीं करेंगे, जितना ज़रूरत है उसी हिसाब से मैंने पालक का पेस्ट डाल के इसको बढ़िया सा डो लगा लेते हैं। परफेक्ट डो भी बनाना है तभी परफेक्ट इसका क्रिस्पीपन भी आएगा, मतलब ज़्यादा नरम बिल्कुल ही नहीं करना है, आटा को थोड़ा सा टाइट लगाना है। तो देखिए बिना पानी यूज़ करके मैंने इस तरीके का आटा को गूँथ लिया। ये थोड़ा सा टाइट है, ढक के जब रखेंगे और भी थोड़ा सा टाइट हो जाता है क्योंकि इसके साथ सूजी मिला हुआ है, लेकिन 10 मिनट तक ज़रूर ढक के रखना है। 10 मिनट के बाद देखिए आटा जो परफेक्ट है अच्छी तरह से सेट हो गया, मतलब थोड़ा सा ही टाइट हो गया। अब इसमें से मैंने थोड़ा भाग ले लिया, इसको लिए जैसे बना लेती हूँ। थोड़ा सा मैं इसे जब सब रोटी वगैरह बनाती हूँ ना, उससे थोड़ा सा बड़ा साइज के बनाने हैं। चाकली के ऊपर थोड़ा सा मैंने आटा डाल दिया। अभी इसको लाटेंगे, जितना बढ़िया सा पतला लाटेंगे उतना ही क्रिस्पी होगा। बहुत आसानी से लाट सकते हैं अगर आटा को बढ़िया सा नीड करेंगे तो। तो ज़रूर ध्यान रखना, इस जो रोटी लाटेंगे थोड़ा सा पतला लाटना है। मैं दिखाती हूँ उठा के। तो देखिए इस तरीके का रोटी लाटना है, मतलब जैसे हम लोग रोटी नॉर्मली खाने के लिए बनाते इस तरीके का लाटना है। अब मैंने इसको डिजाइन यानी शेप देने के लिए मैंने इस तरीके का जो कटर होता है कुकीज़ कटर, इसको यूज़ कर रही हूँ। आप चाहे तो ग्लास या कटोरी की हेल्प से सिंपल वाला भी बना सकते हैं, लेकिन इसमें क्या होगा देखने में परफेक्ट लगेगा। तो इस तरीक़ा से मैंने काट लगा लिया, एक्स्ट्रा जो डो है वो निकाल लेती हूँ। सिंपल बनाएंगे तो वो भी देखने में अच्छा लगता है। तो देखिए इसका थिकनेस इस तरीक़ा का बनाना है। अब मैंने इसके ऊपर थोड़ा सा छेद लगा लेती हूँ इस तरीक़ा से टूथपिक की हेल्प से। इसमें क्या होगा, क्रिस्पी बनेगा यानी फूलेगा नहीं। अगर ये पूरी फूल जाएगा तो ये क्रिस्पी नहीं बनेगा, तो ज़रूर इस तरीक़ा से छेद लगा लेना। टूथपिक की जगह में आप लोग चम्मच या छुरी की हेल्प से में भी छेद लगा सकते हैं, लेकिन इस तरीक़ा से ज़रूर छेद लगाना है तभी परफेक्ट ही क्रिस्पी बनेगा। तो एक साथ में देखिए बहुत आसानी से इतना सारा बिस्किट मैंने बना लिया। अब चलिए इसको फ्राई करते हैं। फ्राई करने के लिए ऑयल का जो टेम्परेचर है बहुत ही हल्का गर्म होना है, तभी ये क्रिस्पी बनेगा। तो देख के अंदाज़ा लग ही गया ना किस तरीक़ा से ऑयल गर्म करना है, बहुत ज़्यादा बिल्कुल ही नहीं होना, तभी परफेक्ट इसका कलर भी रहेगा और क्रिस्पी भी बनेगा। सूजी डाला हुआ है तो इसीलिए ये क्रिस्पी ऐसा ही बन जाएगा, लेकिन थोड़ा सा टाइम लेकर इसको फ्राई करना है। गैस का हीट मीडियम रख के पहले ऑयल को हल्का गर्म करना है, उसके बाद गैस का हीट मीडियम कर देना है। आप देखिए मैंने इस तरीके से घुमा रही हूँ ताकि नीचे की तरफ अच्छी तरह से भी फ्राई हो जाएगा, ऊपर की तरफ भी बढ़िया सा रोटेट होते रहेगा। तो एक तरफ होने के बाद दूसरा तरफ पलटाती हूँ। इस बिस्किट में पालक, धनिया, मिर्ची का जो फ्लेवर है वो बढ़िया सा आएगा। तो देखिए मैंने इस तरीक़े से फ्राई कर रही हूँ। थोड़ा सा टाइम लगेगा, डेढ़ से दो मिनट तक एक बैच ये बिस्किट फ्राई करने के लिए टाइम लगेगा, लेकिन ज़्यादा ऑयली नहीं होगा। तो देखिए बढ़िया से इसमें कलर भी आ गया और क्रिस्पी भी हो गया। अब मैंने निकाल लेती हूँ। मैंने दिखाती हूँ साज मानिए बिल्कुल ही कम ऑयल में इस तरीके का बिस्किट आसानी से बना सकते हैं घर में। आटा से भी ये बना हुआ है, इसके साथ पालक, मिर्ची, धनिया भी है, उसमें टेस्ट भी आएगा और परफेक्ट इसका क्रिस्पी भी बनेगा।
तो इसी तरीके से देखिए मैंने पूरा बिस्किट को फ्राई कर लिया। नॉर्मली हम लोग पालक से कोई तरीका का रेसिपी बनाते हैं, लेकिन इस तरीके से पालक का बिस्किट ज़रूर एक बार ट्राई कर सकते हैं। तो देखिए देखने कितना परफेक्ट लग रहा है ना, और इसको स्टोर करके भी रख सकते हैं। मैंने तोड़ के भी दिखाऊंगी, पहले देखिए परफेक्ट कलर भी हो गया और परफेक्ट रेसिपी भी बन गया। बहुत ही सिंपल तरीका है ये बिस्किट बनाने के लिए, बच्चे के टिफ़िन के लिए तो ज़रूर बना सकते हैं। तो देखिए इसका आवाज़ सुन के पता लग गया ना कितना क्रिस्पी भी है। नॉर्मल हम लोग बिस्किट खरीद के खाते हैं, लेकिन इस तरीके का बिस्किट ज़रूर एक बार घर पे बना के देखिए, I hope पसंद आएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसा ही हर दिन न्यू न्यू रेसिपी देखने के लिए, और बेल बटन को प्रेस करना ना भूलें ताकि नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए ऐसा ही हर दिन न्यू न्यू रेसिपी देखने के लिए। सब लोग अच्छे रहे, खुश रहे, बाय बाय।